रिंकू की हत्या की वारदात का पर्दाफाश, दो आरोपी गिरफ्तार। रंजिश रखते हुए योजना बनाकर की थी रिंकू की हत्या। हत्या के बाद शव को दफना दिया था मिट्टी में। नमस्कार, आप देख रहे हैं VOICE OF PANIPAT और मैं हूं आपके साथ सोनम। कुछ दिन पहले हमने आपको दिखाया था कि तालाब किनारे मिट्टी से बाहर हाथ दिखाई दिया था, जिसके बाद मौके पर पुलिस पहुंची थी और गड्ढा खोदकर शव को बाहर निकाला गया था। मृतक की पहचान हो गई थी, लेकिन पुलिस ने तुरंत इस मामले की जांच भी शुरू कर दी थी, जिसके बाद रिंकू की हत्या करने वाले आरोपियों और हत्या के कारणों का भी खुलासा हो चुका है। थाना इसराना पुलिस ने गांव पढ़ाना हाल इसराना निवासी रिंकू की हत्या की वारदात का पर्दाफाश करते हुए दो आरोपियों को काबू करने में सफलता हासिल की है। पूछताछ में दोनों आरोपियों ने अपने एक अन्य साथी आरोपी के साथ मिलकर रंजिश के चलते साजिश रचकर शराब पार्टी के दौरान पिस्तौल से रिंकू की गोली मारकर व ईंटों से प्रहार कर हत्या करने के बारे में कबूल लिया है। आप ये पूरी खबर देखिए, लेकिन अपील यही रहेगी इस वीडियो को आप साथ के साथ शेयर करते रहें। थाना इसराना प्रभारी इंस्पेक्टर बलराज ने बताया कि थाने में करमबीर पुत्र रामेश्वर निवासी पढ़नाना ने शिकायत देकर बताया था कि वो इसराना के ब्लॉक के सामने रहता है। उसका छोटा बेटा आशीष बीमार होने पर इसराना एनसी मेडिकल कॉलेज में दाखिल था। बड़ा बेटा रिंकू 3 अगस्त की देर शाम एनसी मेडिकल कॉलेज में भाई आशीष से मिलकर बाइक से घर के लिए निकला था, जो घर नहीं पहुंचा, जिसकी उन्होंने अपने स्तर पर विभिन्न जगहों पर तलाश की, लेकिन उसका कोई पता नहीं चल पाया। शिकायत पर थाने में गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज कर पुलिस ने रिंकू की तलाश शुरू कर दी थी। वहीं इंस्पेक्टर बलराज ने बताया कि रविवार को थाना इसराना पुलिस को इसराना पलड़ी पर सूखे तालाब में एक युवक का शव गड्ढे में दबा होने के बारे में सूचना मिली थी। पुलिस टीम ने तुरंत मौके पर पहुंचकर एफएसएल टीम को बुलाकर साक्ष्य इकट्ठे करवाए थे। शिनाख्त करवाने पर परिजनों ने रिंकू के शव को पहचान लिया था। सोमवार को शव का पीजीआई खानपुर में बोर्ड द्वारा पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों के हवाले कर दिया था। पोस्टमार्टम में रिंकू के शव में पिस्तौल की गोली का सिक्का मिला था। पुलिस द्वारा दर्ज मुकदमे में आईपीसी की धारा 302, 201, 34 व आर्म्स एक्ट ईजाद कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी गई थी। वहीं इंस्पेक्टर बलराज ने बताया कि कड़ी से कड़ी जोड़कर गहनता से छानबीन कर वारदात का पर्दाफाश करते हुए अमन उर्फ बोना को काबू कर पूछताछ की गई तो आरोपी ने अपने साथी आरोपी कुणाल व एक अन्य साथी आरोपी के साथ मिलकर रिंकू की हत्या करने के बारे में कबूल लिया है। पुलिस टीम ने आरोपी अमन की निशानदेही पर वारदात में शामिल उसके साथी आरोपी कुणाल को Panipat रेलवे स्टेशन से गिरफ्तार किया है। वहीं इंस्पेक्टर द्वारा बताया गया कि पूछताछ में आरोपियों ने बताया है कि उन दोनों की कई सालों से रिंकू के साथ दोस्ती थी। करीब एक साल पहले रिंकू के साथ उन दोनों की किसी बात को लेकर कहासुनी हो गई थी, जिसके बाद दोनों रिंकू से रंजिश रखने लगे थे। रंजिश के चलते दोनों ने अपने एक अन्य साथी के साथ मिलकर रिंकू की हत्या करने की योजना बना डाली। आरोपी कुणाल ने करीब 25 दिन पहले इसराना में अपनी चिकन कॉर्नर की दुकान में एक अज्ञात युवक से एक अवैध देसी पिस्तौल, चार जिंदा रोंद पंद्रह हजार रुपए में खरीदे थे। योजना अनुसार दोनों आरोपियों ने अपने साथी आरोपी के साथ मिलकर 3 अगस्त को विश्वकर्मा कॉलोनी में कमरे पर शराब पार्टी देने के बहाने रिंकू को बुलाया। रिंकू देर शाम बाइक से कमरे पर पहुंचा तो आरोपियों ने उसको ज्यादा शराब पिला दी। इसी दौरान आरोपी कुणाल ने अवैध देसी पिस्तौल निकालकर रिंकू पर फायर कर दिया। रिंकू बचकर भागने लगा तो आरोपियों ने पकड़कर एक गोली रिंकू की छाती में मारी और पास में पड़ी ईंटों से ताबड़तोड़ वार कर व चुन्नी से गला दबाकर रिंकू की हत्या कर शव को बाइक के पीछे लगी ट्राली में रखकर इसराना पलड़ी रोड पर ले गई और वहां सूखे तालाब में गड्ढा खोदकर शव को दबा दिया। शव दबाने के बाद रिंकू की बाइक को थोड़ा आगे लावारिस हालत में छोड़कर तीनों आरोपी वापस कमरे पर आ गए थे। फिलहाल वारदात में शामिल फरार साथी आरोपी के ठिकानों का पता लगाने और गहनता से पूछताछ करने के लिए पुलिस टीम ने दोनों आरोपियों को कोर्ट में पेश कर सात दिन की पुलिस रिमांड पर लिया है। तो इस तरह से इन आरोपियों ने वारदात को अंजाम दिया। सारा खेल पुरानी रंजिश का था, जिसका बदला लेने के लिए खेल रचा गया। वहीं पुलिस ने भी ज्यादा देर ना करते हुए आरोपियों को पकड़ लिया है। तो आपसे अपील, इस वीडियो को शेयर जरूर करें। साथ ही VOICE OF PANIPAT को अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो Facebook के पेज को लाइक और फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।